नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल कर आई है कि केंद्रीय कर्मचारियों के 18 महीने के डीए पर फाइनल मोहर, इस दिन आ जाएगा खाते में पैसा। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएँगे कि कर्मचारियों के खाते में 18 महीने के बकाया डीए एरियर का पैसा कब आएगा। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितने भी न्यूज आते हैं उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, नए साल के साथ ही केंद्र सरकार के लाखों कर्मचारी और पेंशनरों के लिए खुशखबरी आ सकती है। अगर आप खुद या आपका कोई पारिवारिक सदस्य सरकारी नौकरी में है तो उसको यह खबर जल्द ही मिलने वाली है कि उनके 18 महीने की एरियर की मांग को मान लिया गया है। दोस्तों, केंद्रीय कर्मचारियों की तरफ से 18 महीने के बकाया डीए एरियर की मांग लंबे समय से की जा रही है, लेकिन इस पर किसी भी तरह की सहमति नहीं बन पा रही है। अब उम्मीद की जा रही है कि नए साल के मौके पर सरकार की तरफ से कर्मचारियों के हक में फैसला आ सकता है। दोस्तों, पिछले दिनों 18 महीने के बकाया डीए एरियर की मांग को लेकर कर्मचारी और पेंशनर यूनियनों के प्रतिनिधियों ने कैबिनेट सेक्रेटरी से भी मुलाकात की थी। हालाँकि उस दौरान एरियर पर बात कितनी आगे बढ़ी इस पर कोई भी जानकारी बाहर नहीं आई, लेकिन जानकारी के मुताबिक आने वाले दिनों में कैबिनेट की होने वाली बैठक में कई मुद्दों पर सहमति बन सकती है, जिसमें कर्मचारियों का महँगाई भत्ता एरियर पर मुख्य रूप से बातचीत होगी। दोस्तों, इस दौरान कर्मचारी संगठनों की महीनों से चली आ रही मांग पर कर्मचारियों की तरफ से सकारात्मक कदम उठाया जा रहा है। इसके अलावा जनवरी 2023 के डीए में 3 या 4 प्रतिशत बढ़ाए जाने की भी संभावना है। इसी बैठक में पीएम किसान की तेरहवीं किस्त को किसानों के खाते में ट्रांसफर करने पर भी मोहर लगाने की उम्मीद जताई जा रही है। सरकार की तरफ से 18 महीने के डीए एरियर के लिए पहले ही मना कर दिया गया था, लेकिन बातचीत होने के बाद मीडिया में यह चर्चा है कि इसको लेकर सहमति बन सकती है। दोस्तों, आपको बता दें कि कोविड 19 महामारी के दौरान केंद्र सरकार के कर्मचारी का जनवरी 2020 से जून 2021 तक का डीए नहीं मिला था। इस डेढ़ साल में सरकार ने 11 प्रतिशत डीए बढ़ाया था, हालाँकि इसके भुगतान को फ्रीज कर दिया गया था। कर्मचारियों के अनुसार अदालत ने ये भी माना है कि सरकार को कर्मचारियों का पैसा नहीं रोकना चाहिए था, यह उनका हक है। एरियर की मांग को लेकर कर्मचारियों ने अदालत में भी अपील की थी। पेंशनरों ने पीएम मोदी से भी इसको लेकर अपील की। दोस्तों, कर्मचारियों ने जो अपील की थी, उस पर जल्द ही सहमति बन सकती है। सरकार की तरफ से यदि केंद्रीय कर्मचारी के डीए का बकाया पैसा देने पर सहमति बनती है तो उनके खाते में मोटी रकम आने की उम्मीद है। लेवल थ्री पर कर्मचारी का डीए एरियर ग्यारह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये से लेकर सैंतीस हज़ार पाँच सौ चौवन रुपये के बीच होने की उम्मीद है। इसी तरह से लेवल थर्टीन या लेवल फोर्टीन के कर्मचारी का डीए एरियर एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर दो लाख अठारह हज़ार दो सौ रुपये तक हो सकता है। हालांकि कर्मचारी संगठनों के साथ होने वाली बातचीत में रकम को लेकर कोई बीच का रास्ता निकल सकता है। दोस्तों, उम्मीद जताई जा रही है कि डीए का पैसा एक साथ न देकर तीन किस्तों में दिया जा सकता है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।